अगर आपका फ़ोन का बैटरी बहुत ही जल्द ख़त्म हो जाता है तो फिर आपको क्या करना चाहिए, आपको सिंपली ये वीडियो लास्ट तक देखना पड़ेगा। यहाँ पर मैं आप सभी को कुछ ऐसा टिप्स बताऊंगा जिन सारे टिप्स को फॉलो करके आप अपने फ़ोन की बैटरी का जो लाइफ है उसको increase कर सकते हैं, आप अपने उसी फ़ोन की बैटरी से अच्छा खासा बैकअप पा सकते हैं। अब ये टिप्स कौन सा कौन सा है ये जानने के लिए आपको ये वीडियो लास्ट तक देखना पड़ेगा। उसके पहले आप इस वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर क्लिक करें। अगर आप अपने फ़ोन की बैटरी से अच्छा खासा बैकअप पाना चाहते हैं, आप अपने फ़ोन की बैटरी का जो लाइफ है उसको increase करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको सबसे पहला जो काम करना है वो है आपका जो फ़ोन का लोकेशन होता है उसको आपको डिसेबल करके रखना है। ये जो लोकेशन होता है ये आपका बहुत ही ज़्यादा बैटरी को कंज्यूम करता है, तो फिर आपका जब ज़रूरत होगा तभी आप अपने लोकेशन को ऑन करें, बाय the way आप अपने लोकेशन को डिसेबल करके रखें। ऐसे बहुत सारे ऐप है जो कि लोकेशन का यूज़ करते हैं और वो सभी ऐप के मदद से जो आपका जो लोकेशन है वो बहुत ज़्यादा बैटरी को कंज्यूम करता है। अगर आप अपने फ़ोन की बैटरी से अच्छा खासा बैकअप पाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको दूसरा जो काम है वो करना पड़ेगा, वो है आपका फ़ोन का जो वॉइस असिस्टेंट फीचर है उसको आपको ऑफ करके रखना पड़ेगा, क्योंकि ये जो वॉइस असिस्टेंट फीचर है बैकग्राउंड में चलते ही रहता है और आपका जो बैटरी है उसको कंज्यूम करता ही रहता है। तो फिर आपको अपने वॉइस असिस्टेंट फीचर को भी बंद करके रखना पड़ेगा अगर आप अपने फ़ोन फ़ोन की बैटरी से अच्छा खासा बैकअप पाना चाहते हैं तो। आपको यहाँ पर तीसरा जो काम करना है वो है आपका फ़ोन का जो डिस्प्ले का ब्राइटनेस है उसको जितना हो सके कम करके रखना है। अगर आप अपने फ़ोन की डिस्प्ले का जो ब्राइटनेस है उसको increase करके अपने फ़ोन को यूज़ करते तो फिर वहाँ पर आपका बैटरी ज़्यादा कंज्यूम करेगा। अगर आप उसको कम करके यूज़ करते तो यहाँ पर आपका जो बैटरी है वो भी कम कंज्यूम करेगा। तो फिर आपको क्या करना है, डिस्प्ले का जो ब्राइटनेस है उसको कम करके रखना है एंड then आपको अपने स्मार्टफोन को यूज़ करना है। यहाँ पर आपको चौथा जो काम करना है, अगर आप अपने स्मार्टफोन की बैटरी से अच्छा खासा बैकअप पाना चाहते हैं तो फिर आपको ये चेक करना है कि आपका जो स्मार्टफोन है वहाँ पर बैकग्राउंड में कितना ज़्यादा ऐप्स यहाँ पर काम कर रहा है। अगर आपके स्मार्टफोन की बैकग्राउंड में ऐप्स काम करता है तो फिर वो जो बैकग्राउंड में जो ऐप्स यहाँ पर काम कर रहा है वो ऐप्स आपके फ़ोन की बैटरी के साथ जो है डेटा को भी कंज्यूम करता है। तो यहाँ पर अगर आप अपने स्मार्टफोन से अच्छा खासा बैटरी लाइफ पाना चाहते हैं तो फिर बैकग्राउंड ऐप्स को यहाँ पर आपको डिसेबल करके रखना है। यहाँ पर अगर आपको पता नहीं चल पाता है कि आपकी बैकग्राउंड में कौन सा ऐप चल रहा है, कौन सा ऐप आपकी बैटरी को कंज्यूम कर रहा है, तो यहाँ पर आपको पांचवा जो काम करना है वो है आपको अपने मोबाइल का जो बैटरी सेवर है उसको यूज़ करना है। अगर आप अपने स्मार्टफोन की बैटरी सेवर को यूज़ कर लेते हैं तो वो जो आपका स्मार्टफोन है वो ऑप्टिमाइज हो जाएगा और यहाँ पर जितने भी ऐप्स आपकी बैकग्राउंड में काम कर रहा है उन सभी ऐप्स को ये डिसेबल कर देगा। आपका जो मोबाइल का ब्राइटनेस है उसको भी डिक्रीज कर देगा, ये सब काम ऑप्टिमाइज कर लेगा। तो आपको अपने मोबाइल की जो बैटरी सेवर ऑप्शन दिया गया है उसको यूज़ करना है अगर आप अपने स्मार्टफोन से अच्छा खासा बैटरी लाइफ पाना चाहते हैं तो। अगर आप अपने स्मार्टफोन की बैटरी से अच्छा खासा बैकअप पाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको छठा जो काम करना है वो है आपका जो स्क्रीन टाइम आउट है जो कि पंद्रह सेकंड का होता है, तीस सेकंड का होता है, one minute, two minute, five minute, ten minute, thirty minute तक का होता है, तो इसको आपको देखना है कि आपके स्मार्टफोन पर कितना मिनट या फिर कितना सेकंड का क्या हुआ है। अगर यहाँ पर स्क्रीन टाइम आउट आपका पंद्रह सेकंड एंड थर्टीन सेकंड रहता है तो फिर ठीक है। अगर इससे ज़्यादा हो जाता है तो फिर आपका जो यहाँ पर डिस्प्ले है वो ज़्यादा बैटरी को कंज्यूम करेगा, क्योंकि अगर आप यहाँ पर भूल जाते हैं और अपने स्मार्टफोन को अनलॉक करके छोड़ देते हैं और यहाँ पर आपका स्क्रीन टाइम आउट अगर वन मिनट या फिर टू मिनट तक रहेगा तो फिर डिस्प्ले यहाँ पर ऑन रहेगा और डिस्प्ले यहाँ पर बैटरी को कंज्यूम करेगा। तो फिर आपको इसको फिफ्टीन सेकेंड या फिर थर्टी सेकेंड पर ही स्टॉप कर देना है। यहाँ पर आपको नेक्स्ट जो काम करना है, अगर आप अपने स्मार्टफोन की बैटरी से अच्छा खासा बैकअप पाना चाहते हैं तो वह आपको अनयूज्ड ऐप को डिलीट कर देना है। अगर आपके फ़ोन पर ऐसा कुछ ऐप्स है जिसको आप यूज़ नहीं करते हैं, बस आपने उस पर लॉगिन करके छोड़ दिया है, तो फिर वो जो लॉगिन क्या हुआ है उस ऐप पर, वो ऐप वहाँ पर आपका बैटरी एंड डेटा को कंज्यूम करता है। तो जिन सभी ऐप्स को आप यूज़ नहीं करते उन सभी ऐप्स को आप अनइंस्टॉल कर दीजिए, या फिर जिन सभी चीज़ों को आप यूज़ नहीं करते उन सभी चीज़ों को आप अपने स्मार्टफोन से डिलीट कर दीजिए, क्योंकि ये जो जितने भी ऐप्स होते हैं ये आपकी बैटरी को कंज्यूम करता है। अब यहाँ पर जो लास्ट पॉइंट आता है वह है चार्जिंग हैबिट। यूज़र की चार्जिंग हैबिट को लेकर भी बहुत सारे सवाल यहाँ पर आता है और इस वजह से जो है आपको अपने स्मार्टफोन से अच्छा खासा बैटरी बैकअप नहीं मिल पाता है। यहाँ पर आपको अपने स्मार्टफोन को कब चार्ज में देना है और कब चार्ज से यहाँ पर निकालना है, ये बहुत सारे यूज़र को पता नहीं होता है। तो मैं यहाँ पर आप सभी को क्लियरली बता देती हूँ। तो जब भी यहाँ पर आपका स्मार्टफोन का बैटरी बिलो ट्वेंटी परसेंट हो जाएगा तो फिर आपको अपने स्मार्टफोन को चार्ज पर दे देना है। एंड जब आपका यहाँ पर स्मार्टफोन का battery above eighty to ninety percent हो जाएगा तो आपको यहाँ पर अपने स्मार्टफोन को चार्जिंग से निकाल देना है। अगर आप इस रूल को फॉलो करते हैं तो फिर आपको अपने स्मार्टफोन से बहुत ही अच्छा खासा बैटरी बैकअप मिलेगा और आपका जो बैटरी है वो उसका बैटरी का जो हेल्थ है वो बहुत ही अच्छा रहेगा। तो ये थी वो सारे टिप्स, जिन सभी टिप्स को फॉलो करके आप अपने स्मार्टफोन से बहुत ही अच्छा खासा बैटरी बैकअप पा सकते हैं, आप अपने स्मार्टफोन की बैटरी लाइफ को increase कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर क्लिक करें ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस और भी देखने के लिए। मिलता हूं मैं आप सभी से किसी दूसरे वीडियो पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।